पशुपति व्रत की महत्वता दर्शन अब पशुपति व्रत को समझ लेना कई माता हैं गल्टी करती हैं कई माता हैं व्रत को नएने तरह से करती हैं कोई कुछ बताता है कोई कुछ बताता है कोई कुछ बताता है कोई कुछ बताता है उस व्रत को आप समझ लीजिए पश्यूपति ब्रत अच्छे से समझ लेना पाँ सुमझ भरत है। तो आपको फिर कोई यह नहीं होगा कि मैंने बत करा और मेरा काम क्यों नहीं होगा। उसमें अंपने को पनी गलती जात जाता है कि गलती का होता है, या कुई कुई नोरंतरी का भरत कर रहे हो या कुई कुई तिथी का भरत कर रहे हूँ, और उस दिल दञे शुम बारब सावर्द करूमें तो उस समय पर आको पशुपति प्रथ जोड़ देना चाहिए पिर आप पीच Iya का प्लों यह चतुछी का करती हो छटका करती हो दो च्छर डृती查 करती हो तो मुं रात्रें किता है मैं पांच बृत पशुपति होते हैं बड़ बरत करने के लिए जब सुद्बार से पशुपतिनाः के बरत करना है जिजियों प्भाईयों ध्यान करना उस दिन सुभह इस्नान करने के बाद में बड़े प्रेम से पूजन की ठाली लगा लो उसमें चंगन अभीर गुलाल जो भी आप रखना चाहें रौली चावल मौली जनेव पंचामरत चाहो तो अलग-अलग ले जाओ चाहो तो एक साथ मिला कर ले जाओ बगवान शंकर की पूजन करो अब सुभा के समय पर और शिवजी का पूजन करकर अराधना करकर बगवान शंकर से प्रात्थना करो हे श्युजी, हे ओगरदानी हे त्रकालजर्षी, हे कैलाशी, अभीनाशी आज से मैंने पशुपति व्रत प्रारम करें बाबा मेरा ये व्रत इस कारे के लिए मैं कर रही हूँ आप स्विकार करना बाबा को निवेदन करना पूजन का समान ठाली में उतना लेकर जाना कि सुबे भी काम आजाए और शाम को भी काम आजाए अलग से पूजन का साहित के हमें शाम को अलग से नहीं रखे थाली में उतना ही रखे ले जाओ जितना सुबे भी काम आजाए और शाम को भी काम बाबा को निवेदन करकर पूजा की थाली वापिस लियाओ शाम के समय पर घर में मीठा बनाओ छे दिये रखो ठाली के अंदर घी के और दिये रखकर मीठा ले जाकर मंदिर में पूजन करो शाम को इसनान कराने की जरुवत नहीं पंचामा इसनान की जरुवत नहीं है शाम को तो केवल जल का चीता दे दो पंचामा का चीता दे दो बाबा की पूजन करो पूजन करकर परशाथ के पहले तीन हिस्से करने के बाद फिर आप दिया लगाई पिर बाबा को कितने दिये लगाना है जम के बोलो पाँच दिये लगाना है आपको शंकर भगवान पाँच दिये लगाई है एक एक दिया जलाते जाएं और शंकर भगवान से पहले सुमवार को दिया जलाते समय अपने विर्दाई की बात कहते हैं पांच दिये पूरे हो जाएं छटा दिया जलाना नहीं है उसको थाली में बापिस रख लेना है परशाथ दो हिस्से मंदिल में छोड़ना है एक हिस्सा थाली में रखके ले आना है उजन करकर बाबा को निवेदन करकर वापिस आईए शाम को जब घर में प्रवेश करो सीधे हाथ की और घर में अंदर जाते समय अपना जो राई ठेंड हो उस और बेठो और बेठने के बाद उस दिये को प्रगड़ कर लो परजुनित कर लो वहाँ पर भी शिवजी से प्रा राज को नेकर आउ अगया उतना उतना ही पर्शाद लेकर आना जितना खब जाजाए चोड़ना भी नहीं है सबसे पहले परशाद खाईये उसके बाद में भोजन कर कि इस ब्रत में सुबह आप हलहार कर सकते हो शान को भोजन कर सकते हैं भोजन में यह जरूरी नहीं है कि मीठा ही करें नंकिन भोजन भी नहीं पूजन नहीं करना करना और जब पाच्वा ब्रत रहे तो उस पाच्वे ब्रत में जब सुभे पूजन कर या उसाम को पूजन करो तो साम पर चावल के दाने मून के दाने या बेल पत्र या फूल की पत्ती जो भी एक स्वाट चड़ा सकते हो भगवान को चड़ा कर एक श्रीफल 11 रूपे उस पर रख कर शिवजी से निवेदन करकर घर पर आजाईए दिया लगाईए और बावा से निवेदन करकर परिशाच पाँश सुम्बर के अंदर ही आपका काम हो जाएगा पाचे सत्व पहुचोगे यह श्रीफल